दोस्तों नमस्कार, welcome back to channel WisdomCA. दोस्तों यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, अगर आप Old Scheme में हैं और new scheme के बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो these points are very important. पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, साथ में इसको शेयर करिए और अगर आप नए हैं मेक श्योर आप सब्सक्राइब करिए ताकि और भी ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको पता चलती रहे। शुरुआत करते हैं वीडियो की। सो यहाँ पे कुछ नोटेबल पॉइंट्स हैं एंड गाइस ये जो पीडीएफ है आपको मिल जाएगा Telegram चैनल पे, उसका लिंक मैंने शेयर कर रखा है डिस्क्रिप्शन में, जाइए वहां से और Telegram भी आप बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मैं शेयर करते रहता हूँ। पीडीएफ आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि होते हैं conversion के लिए, मतलब कि Old Scheme से new scheme में जाने के लिए कुछ करना पड़ेगा या ऐसे ही अपने आप ही हो जाएगा। सो, यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट ये है, all old students will be automatically converted without any fee in the new scheme after declaration of November और दिसंबर 2023 एग्जामिनेशंस रिजल्ट्स। जैसे एग्जाम्स हो जाएंगे अपने आप ही आपको कन्वर्ट कर दिया जाएगा। सो इंस्टीट्यूट खुद ही आपके जो ओल्ड सिलेबस है, ओल्ड सिलेबस से न्यू सिलेबस में आपको अपने आप ही कन्वर्ट कर देगा। सो उसके लिए आपको कुछ करने की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है। Then इसके बाद सेकंड पॉइंट आता है कि आफ्टर conversion उसके बाद क्या होगा, बुक्स आपको कैसे मिलेंगी, which is very important. Books के लिए सर ऑलरेडी अगर आपने बुक्स मंगा रखी हैं Old Scheme में, हम बात कर रहे हैं Old Scheme की, क्योंकि कूपन कोड होता है जो कि बुक्स ऑर्डर करने के लिए दिया जाता है। सो if in case अगर आपके पास में वो कूपन कोड है तो आप वहां से मंगा सकते हैं, अगर आपने यूज नहीं कर रखा है तो। अदरवाइज if in case अगर आपने उसको यूज कर रखा है तो उस केस में अगर आप फाउंडेशन में है एंड आपका conversion फाउंडेशन के न्यू सिलेबस में हुआ है, उस केस में पांच सौ रुपए बुक्स आपकी मंगा सकते हैं। इंटरमीडिएट एंड फाइनल यहाँ पे है थाउजेंड, तो थाउजेंड रुपीज की फी आपको पे करनी पड़ेगी फॉर बुक्स। तो आपके सारे सब्जेक्ट्स की सारे के सारे बुक्स आपको आपके एड्रेस पे डिलीवर हो जाएंगी। अगर हम बात करें थर्ड पार्ट की, जो कि आपका ग्रुप वाइज एग्जेम्पशन, तो सर ग्रुप वाइज एग्जेम्पशन के लिए ऑलरेडी इंस्टीट्यूट ने ये चीजें बता रखी हैं, इसकी नोटिफिकेशन ऑलरेडी बहुत पहले आ चुकी थी, उसकी वीडियो ऑलरेडी मैंने बना रखी है, तो अगर आप चाहें तो उसको सर्च कर सकते हैं। WisdomCA exemptions in new course, अगर आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो आपको वीडियो तुरंत मिल जाएगी। एग्जेम्पशंस के बारे में जो भी ग्रुप वाइज एग्जेम्पशन है उसको आप देख सकते हैं और उसके बारे में सब कुछ आप पता कर सकते हैं। फिलहाल में एक छोटी वीडियो थी अबाउट conversion एंड अगर हम बात करें बुक्स के लिए, इसके अलावा कुछ और भी पॉइंट्स हैं which is very important for you to know. इसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करिए, हिट the bell icon ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे एंड वीडियो को शेयर भी करिएगा। If in case कोई डाउट है आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।